यार याद करो वो दिन जब तुम 11th क्लास में थे याद करो वो दिन जब तुम 11th क्लास में थे और तुमारा सिर्फ एक ही सपना था एक ही गोल था जिन्दगी का एक ही मोटिव था कियार मुझे तो आयाइटी बॉंबे आयाइटी डेली ऐसी टॉप टॉप आयाइटी में CS ब्रांच या फिर टॉप की ब्रांच के साथ एडिमिशन लेना है पर सच्छा ही यह जैसे जैसे समय बीचता जाता है यह सपना हमसे दूर होता जाता आज के समय पे आज शायर तुम तुमारे पास अभी जैसे एडवांस के लिए एक साल हो या फिर अगर तुम 2022 के बैच वाले हो तुर तुम्हें पता होगा कि डेट्स आ चुकी है जो कि है तीन जुलाई तुर आज के टाइम पे तुम्हें स्ट्रेस तो हो रहा होगा तुम तो समय बहुत है बहुत समय है तुम लोगों से आगे अब भी निकाल सकते हो बस तुम्हें प्रॉपर एनलिसिस चाहिए एक प्रॉपर स्ट्राटेजी चाहिए एक प्रॉपर गाइडेंस चाहिए यार तुम्हें ना मेहनत करना आता है मेरा एक सपना है कि जितने भी देने के लिए फिर से आया हूँ, आज का जो टॉपिक है, स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक्स पॉर जे एडवांस, मतलब यार, एक प्राइवरेटी ओडर लेके आया हूँ, यार, देख, पिछले साल के अपॉर्डिंग, यह सब है, यह सब है, केमेस्ट्री, फिजिक्स, मैठ, तीनों का इनलेस्स, तो, जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, and let the struggle begins, अगर तुम नहीं निकालते हैं, तो, एड्यूकेशनल वीडियो देखने का कोई परपस नहीं होता, so, let us start, and चलिए, शुरू करते हैं, So, hi guys, I am Prashant, और यार, देखो, अगर मैं छोटा सा अपना इंट्रो दूँ तो, यार, मैंने J-Main and J-Advance 2019 में clear किया हुआ है, and I am a third year student, जो कि अभी के time पर अपनी engineering pursue कर रहा है, तो, आज जल्दी से start करते हैं, physics के साथ मालब physics काफी important chapter, मैं भी आज के time पर students को physics पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो, आर, देखो, physics के, अगर मैं start करता हूँ, physics का पूरा analysis देखते हैं, फिर chemistry का, फिर math का, ठीक है, जल्दी-जल्दी आगे बढ़ेंगे, समय नहीं है, क्यूंकि, समय की काफी जादा कमी, अभी के time पर हमारे पास चल रही है, physics का, अगर आप देखोगे analysis, आपको चीज़े clear होती जाएंगी, खुद बाखुद, देखो, optics की, अगर मैं बात करता हूँ, यहां ray हटा लेना, पूरा optics है, wave optics, plus ray optics, कि जो आखरी 5 सालों का, अगर analysis में देखूँ, तो 16 question यहां दिख रहे हैं, आपको, हर साल, approach to approach, 3 से 4 question आ रहे हैं, आगे बरते हैं, rotational, very important, यहार, आपना copy pen लेकर, यह सारी चीज़े note करते जाएं, यह list, आपको वैसे तो, telegram पे मिल जाएगी, telegram आप यहां से join कर सकते हैं, link है description में, पर फिर भी आप note करते जाएं, अगर, क्योंकि आप note करोगे, तो दिमाग में अल्रेडी छटा जाता है, ठीक है, तो rotational motion, very important, देख सकते हो, आप यहार, 5 सालों में 14 question, अब, एक ऐसा chapter, जो कि मैं बोलता हूँ, J-Advance, आज कल, बहुत पूछ रहा है, क्या है, mechanic property of fluids, मतलब है, fluids बगएरा के, जितने भी concept होते हैं, उसके बहुत ही सारे question, J-Advance में आ रहे हैं, छोटा chapter है, scoring chapter है, star mark कर लें, आपर star mark कर लें, आगे बढ़ते हैं, thermodynamics यार, इतना असान chapter और इतना scoring, हर साल, दो से तीन question, पूछ लिए जाते हैं, कभी कभार passage form में भी आ जाता है, जिसका की, एक question की numbering, चार से पांच होती है, आगे बढ़ते हैं, electrostats, very important, gos law अगेरा, सब important है, magnetic effect of current, अपनी next priority order, इसका भी आप question देख सकते हैं, इतने सारे आ रहे हैं, alternating current, वापिस से एक important chapter आता हुआ, हमारे सामने, alternating current के भी, हर साल around to around, दो question आ रहे हैं, thermal properties of matter, thermal properties of matter, बहुत जादा important है, लोग इसको skip कर देते हैं, पर एक असान chapter है, और आप scoring देख सकते हैं, तो यह हुई हमारी physics का यार, थोड़े बहुत chapter के बाद, आगे और बढ़ते हैं, और chapters को देख लेते हैं, ठीक है, तो चलिए फिर थोड़े सा आगे बढ़ते हैं, आगे आप आप देख सकते हैं, यार, यह भी सारे important chapter हैं, अगर आप ध्यान से देखो, तो nuclear physics, atomic physics, unit dimension, यार nuclear physics और atomic physics मिलके क्या बनाते हैं, modern physics, भाईया, modern physics, मतलब भाईया, modern physics के 14 सवाल पूछे जा रहे हैं, पात सालों में, इसका मतलब 3 question, हर साल, क्या बात है भाईया, modern physics तो पढ़नी पढ़ेगी, बिल्कुल पढ़नी पढ़ेगी, unit dimension से हर साल एक सवाल पूछा जाता है, सबसे असान सवाल, मतलब 4 नंबर तो यहाँ पर तुम अपने प्लस अल्रेडी कर सकते हूँ, motion in 2 dimension, kinematics मैं पढ़ा चुका हूँ, channel की लिंक है description में, उसके साथ साथ current electricity भी है, electromagnetic induction से भी एक सवाल असान सा आ जाता है, kinetic theory of gases में से मतलब बहुत असान चेप्टर है, degree of freedom से एक सवाल आता है, mathematics in physics, यार यह कोई concept नहीं होता, छुटी-छुटी चीज़े होती हैं, जो कि हर तरफ से होती है, जब तुम physics पढ़ रहे होते हैं, तो यह chapter एक तरीके से आ जाता है, पर अगर मैं नाम बोलू, mathematics और physics ऐसा करके, कोई भी chapter है नहीं, ठीक है, चीज़े हो रहे हैं clear, अगर हो रहे हैं तो like कर देना, वीडियो का है न, थोड़ी सी महनत लगती है, effort लगते हैं, क्योंकि यार, अगर हम अपनी तरफ से effort लगा रहे हैं, तो आपको भी like करना चाहिए, चलिए आगे बढ़ते हैं, laws of motion, work power energy, center mass collision, dual nature of matter, experimental physics, waves and sound, capistence optics, इसके आप देखोगे तो यार, इसके 4-4-4-4 question, 5 साल में पूछे गा हैं, मतलब, ये जो chapter हैं यार, इनके J advance में कम question पूछे जाते हैं, इसका क्या मतलब है भाईया, क्या हम इसको skip कर सकते हैं, बिल्कुल यार, इसका मतलब ये है कि, कभी इसका question आता है, कभी इसका question नहीं भी आता, अगर मैं बता हूँ यार, आपको अगर short-shot में पढ़ना है, तो आप work power energy, इसको पढ़ सकते हो, ऐसे छोट-छोटे chapter हैं, dual nature of matter, इसको पढ़ लेना, waves and sound इसको पढ़ लेना, experimental physics इसको छोड सकते हो, ऐसे मतलब ये chapters हैं, जिनके एक-ए question पूछ लिए जाते हैं, बट यो tip-ported नहीं है, और इनके जो concept हैं, वो भी कभी-कभार hard आ जाते हैं, तो देख लो यार, मैं अपने मंद से नहीं बना के बोल रहा हूँ, मैं previous 5 year के trend पे चल रहा हूँ, मैं सारा trend से analysis करता हूँ, मैं अपने मंद से बना के नहीं बोलता है, क्यार मेरे दोस्ती जी advance वालों से है, और मैं उनसे paper league करा दूँगा, नहीं, trend पे चलेंगे, एंड जेई clear करेंगे, चलिए, physics की सारी चीज़ा आपको clear हो गए होँगी, जल्दी से आगे बढ़ेंगे, समय की काफी कमी है, physics के आप 3-4 chapter और बच्चने है, mechanical properties of solid oscillation, motion in one dimension, and gravitation, देख सकते हो, काफी जादा कम important chapter है, इनको तुम बिल्कुल छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, आगे बढ़ते हैं, chemistry, भाई या chemistry बताओ, क्योंकि जेई advance में, अगर एक सच्चा ही बताओ मैं तुमें, तो chemistry will make your score high for sure, for sure, मतलब करके ही रहेगी, ये तो सत्य है, आज की जिन्दगी का सत्य है, इसमें कोई दोराएं नहीं है, ठीक है, तो और chemistry में अगर हम बात करें, तो आप देख सकते हो, सबसे ज़्यादा important P-block, मतलब inorganic chemistry का weightage, भाई अब बहुत ज़्यादा है, हाइड्रो कर्बन सिंपोर्टेंट है, थर्मोडैनमिक्स इंपोर्टेंट है, सलूशन्स, इलेक्ट्रो केमिस्ट्री, और अल्डी हाइड और केटॉन्स, अब देख लो, आप खुच सोचो, जब इसके सवाल जादा आ रहे हैं, तो क्या हमारी थोड़ी सी mental एक thinking होनी चाहिए, कि ये सारे chapter इसी order में करो, जो कि मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ, क्योंकि आगर आपकी preparation आज के समय में अच्छी नहीं है, तो एक मैं सच्चाई बता दूँ, जए एडवांस में, तो एक मिनिट का समय लूँगा, और अगर आपको बुक अच्छी लगते है, तो आप purchase कर सकते हो, लिंक है description में तो चलिए, तो एक बुक का तुम्हें recommendation देना था, बहुत ही खतरनात किताब है, दिशा Publications की Mathematics की Mathematics की, 97 year previous year, मतलब एर J-Main के लिए, बहुत ज़ादा important किताब है, अगर आपको एर J-Main फोड़ ना है, तो आपको previous year question लगाने पड़ेंगे, hopefully अब आद सभी को बता होगी, तो इस book को आप purchase कर सकते हो, इसमें 97 previous year question सारे, detailed solution के साथ है, attempt कैसे करने हैं, सबसे पहले आप खुद attempt करेंगे, अगर आप से solve नहीं हो पाता, solution देखेंगे, approach देखेंगे, इसकी जो खासियत है, इसकी जो speciality है, वो यह है कि आपको इसके solution बिल्कूल accurate है, एंड बहुत अच्छे manner में लिखे गए हैं, इस किताब के अंदर, तो आप यार बिल्कूल purchase कर सकते हैं, link है description में, उसके अलावा यार, इसके दो version और आते हैं, physics के आपको दिख रहा होगा, और chemistry का आपको दिख रहा होगा, 97 year का तो यार, इसको आप लोगे, तो आपकी जो preparation level है, वो next level हो सकती है, तो buy कर सकते हो, लिंक है description में, अब बढ़ते हैं video की तरह, तो चलो है, फिर से अब अपन main point पर आ जाते हैं, जो की हमारे chemistry का चल रहा था, तो देखो, अब हमने पहला priority order की बात कल ली, second priority order हो हमारे ये होना चाहिए, structure of atom, chemical bonding, chemical kinetics, dnf block, states of matter, general organic chemistry, amines or solid state, question आप देख सकते हैं, हर साल around to around one, या फिर दो question पूछे जाते हैं, सबसे जादा important है, structure of atom, priority number two से, चलिए, आगे बढ़ते हैं न, जिंदगी में आगे बढ़ते रहेंगे, चलिए, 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 देखो यार chemistry काफी असान होती है, और chemistry बहुत जादा scoring होती है, तो please आज इसे अभी से पंड़ना start कर दें, अगले पे चलो गयार, जन्रल principle of isolation, मतलब metallurgy, एक question हर बार पूछा जाता है, सबसे असान chapter है, आगे देख लो यारे सारे chapter, जिनके एक एक question पूछे जाते हैं, पर इनका जो priority order है, वो काफी कम है, ठीक है, चीज़े clear हो रहे हैं, और काफी अच्छी चीज़ है, आगे चलिए, एक दो chapter और बच रहे हैं, chemistry के जैसे कि, biomolecules, polymers, ये बहुत असान chapter है, एक question भी अगर इनका आता है, math भी एक बहुत important है, क्योंकि हम math में score नहीं कर पाते, आज के समय पर हम बहुत मेहनत लगा लेते हैं, पर math में हमें score नहीं कर पाते, तो भईया क्या करें, चलिए दिखाता हूँ math के important topic बताता हूँ, अगर इनके according तुम पढ़ते हो, मतलब तीन question हर बार के आते ही आते हैं, matrix determinant एक असान and important chapter, please आज ही पढ़ने अगर नहीं पढ़ा है, तो application of derivative, derivatives बहुत ज़्यादे important है, देख लीजे कितने question आ रहे हैं, circle भी important है, continuity and differentiability भी important है, probability के भी जे advance आज कल काफी सारे question पूछ रहा है, मतलब हर बार दो question आ ही जाते हैं, limits, permutation, combination, मतलब अगर तुम यह पढ़ना है, तो math अगर तुम इस strong करनी है, यह priority number one होने वाला है, इसके according अगर पढ़ोगे, तो बहुत अच्छा score लिया हुए, जिंदकी में कुछ अच्छा कर लोगे, ठीक है, क्योंकि हमें जाधा score math में करना नहीं होता, अगर हमें rank लानी है, तो chemistry और physics से आ जाती है, math तो सिर्फ यार एक basic होता है, चलिए, definite integral, vector algebra, complex number, यह हमारा priority number two है, देख सकते हो, सभी के question पाथ साल का analysis है, ठीक है, यह सारी चीज़े देख सकते हो, तो एक मैं chapter की recommendation करूँगा, vector algebra, असान question आते हैं, और हर बार दो question आया जाते हैं, तो इनसको please से please पढ़ लें, चलिए, आगे बढ़ते हैं, क्योंकि समय की कमी है, जल्दी-जल्दी कराएंगे, ठीक है, चीज़े सभी को clear हो रही होंगी, आगे बढ़ते हैं, यार, देखो math में कुछ chapter और है, binomial theorem, properties of triangle, inverse trigonometry, straight line, function, differential calculus, और यह सब आप देख, differential equation, differentiation, basic of math, set relation, and indefinite, indefinite के ना के बराबर question पूछे जाते हैं, मतलब बहुत कम chances है, आप देख सकते हो, यह सारे जो priority order है, यह कम होता जा रहा है, और इससे उपर का जो है, वो बहुत ही तगड़ा priority order है, तो इस priority recording, अगर आप पढ़ते हो, आज के समय पर, तो एक बहुत अच्छा score, आप कर सकते हो, बस एक जुनून होना चाहिए, मन में एक यार, वो होना चाहिए, यार, मुझे करके दिखाना है, अगर तुम्हारे अंदर जुनून है, तो चीज़े बनने लगेंगी, automatically होनी रगेंगी, बस महनत करते रहो, ठीक है, चीज़े सभी को होई के लिए, किसी को कोई doubt, doubt है, तो comment section में, प्लीज से प्लीज पूछ लेना, तो यह आपका सारा priority order हो चुका है, आज के time पर, हमने बता दिया है, physics, chemistry, math को कैसे आप पढ़ सकते हो, अगर आपको advanced level तक जाना है, बस एक चीज़ याद रखना, कि यार, आपका goal clear होना, चाहिए, कि यार, आपने जो 11 में एक सपना देखा था, उसको आप पूरा कर पाएं, तो इस सारे chapter को इसी priority order में पढ़ना है, जो कि आज के समय पर मैं बता चुका हूँ, वीडियो अच्छे लगते हैं, तो comment करें, comment में links वगेरा सारी दे रखी हैं, अगले वीडियो में कोई भी डाउट है, टेलिग्राम जोइन करें, all the best.